तो जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका इस वीडियो में। बात करेंगे doctor Ram Manohar Lohia Awadh university BEd second year second paper में कुछ न्यूमेरिकल क्वेश्चंस आते हैं, मैथ्स के प्रॉब्लम आएंगे जिनको हमें सॉल्व करना और काफ़ी अच्छे नंबर में आते हैं, आठ नंबर और पंद्रह नंबर तक में सवाल आते हैं। तो कम से कम आपको बीस से पच्चीस नंबर न्यूमेरिकल देखने को मिलेगा और बहुत ही आसान से सवाल होते हैं। BEd second year second paper की बात कर रहा हूँ मैं, डॉक्टर राम मनोहर लोहिया अवध यूनिवर्सिटी। मैं कुछ क्वेश्चंस दिखाता हूँ आपको कि इससे पहले कौन से क्वेश्चन पूछे गए हैं और किस प्रकार से क्वेश्चन पूछे गए। तो सबसे पहले क्वेश्चन देखिए दोस्तों, दो हज़ार आठ में आपको ये सवाल पूछा गया था। इसमें आप देख सकते हैं मध्यमान, मध्यांक तथा बहुलक की गणना गणना करनी थी, ये एक क्वेश्चन आया था। दो हज़ार उन्नीस में देखेंगे तो फिर से आपको मध्यमान निकालना था और दोस्तों दो हज़ार अगर इक्कीस में देखेंगे तब भी आपको यहाँ पे एक मध्यमान निकालना था। Calculate the mean from the following frequency distribution tables. आपको मध्यमान निकालना है, फ्रीक्वेंसी निकालना है। हर एक सवाल मध्यमान हर साल पूछा जाता है। जैसे मैं एक बार फिर से दिखा देता हूँ मध्यमान किस प्रकार से पूछा गया था दोस्तों। देखिए मध्यमान आपका जो सवाल पूछा गया था दो हज़ार इक्कीस में भी यहाँ पे पूछा गया था और मध्यमान आपको दो हज़ार उन्नीस में भी पूछा गया था और आपको मध्यमान यहाँ पे दो हज़ार अठारह में भी पूछा गया है, मध्यमान आपका दो हज़ार बीस में भी यहाँ पे पूछा गया। तो हर साल पूछे जाने वाला सवाल है मध्यमान, बहुत ही आसान है, तो इसको हम सॉल्व कर लेते हैं। ये बात हो गई क्वेश्चन की, सॉल्व कर लेते हैं। तो कौन से ईयर की सॉल्व करते हैं, तो चलिए आइए सॉल्व करते हैं हम दो हज़ार इक्कीस का क्वेश्चन पेपर, जो दो मध्यमान पूछा गया था, जो मीन पूछा गया था आठ नंबर में, हम उसको सॉल्व करते हैं जो सेक्शन बी में पूछा गया था। तो देखिए बड़े ही आसान तरीके से हम इसको सॉल्व करेंगे। देखिए मध्यमान निकालने की तीन प्रमुख विधियां हैं। सबसे आसान विधि को कहते हैं प्रत्यक्ष विधि, इंग्लिश में इसको कहते हैं डायरेक्ट मेथड। दूसरे को कहते हैं दोस्तों कल्पित माध्य विधि, अज्यूम मीन मेथड, और तीसरे मेथड को कहते हैं पद विचलन विधि, स्टेप डेरिवेशन मेथड। कि बीएड के प्रश्न में कभी विधि मेंशन नहीं करता कि इस विधि से निकालिए, वो सवाल बस ऐसा ही होता है कि निम्नलिखित वर्ग अंतराल के आप मध्यमान ज्ञात कीजिए, calculate the mean of the class interval. Simple ऐसे पूछता है, कभी ऑप्शन नहीं देता कि कौन सी विधि। तो हम डायरेक्ट मेथड से निकालेंगे, प्रत्यक्ष विधि से हम मध्यमान की गणना करेंगे, जो कि काफी सरल है। ठीक है, तो देखिए सबसे पहले क्या करना है आपको, सबसे पहले तो एज it is जैसे क्वेश्चंस में दिया है, हम दो कॉलम में, एक कॉलम में सी आई जिसको क्लास इंटरवल कहते हैं, हिंदी मीडियम में इसको वर्ग अंतराल कहते हैं, इसको हमने नोट कर लिया। दूसरी तरफ दोस्तों हमने एफ जिसको हम फ्रीक्वेंसी कहते हैं यानी कि आवृत्ति कहते हैं, हमने उसको नोट कर लिया। दोस्तों प्रश्न में हमें एक और दिया हुआ है N, N is equals to sixty दिया हुआ है, हमने उसे भी नोट कर लिया। एक्चुअल में ये एन क्या होता है, this is the sum of all the frequency number. ये जितने भी आवृत्ति की संख्याएं हैं हम इसे जोड़ेंगे तो वही संख्या प्राप्त होगी जो हमें एन दिया है। एन is equal to साठ साठ दिया है, सिक्सटी, तो हमने उसको नोट कर लिया। इन केस अगर हमें ये ना दिया हो तो हम इस सबको जोड़ लेंगे तो वही अंक आएगा। ठीक है, हमने इसे जोड़ लिया। ये तो यहाँ तक तो हमने जो प्रश्न पत्र में दिया था उसे ही जोड़ लिया। अब हम आगे क्या करते हैं, आगे बहुत ही आसान तरीका है, सिंपल सा तरीका है। हमने दो और कॉलम ऐड कर दिया, जिसमें एक कॉलम में एक्स लिखा, एक्स में एक्स में लिखना क्या है, ये दरअसल मध्य बिंदु है जो मिड पॉइंट है, ये सी आई का मिड पॉइंट है। अब सी आई ये जो आपको क्लास इंटरवल वर्ग अंतराल दिखा रहा है, इसी का मिड पॉइंट निकालना है। बहुत ही आसान है दोस्तों।
अब देखिए इस प्रश्न में क्या दिया है दोस्तों, इस प्रश्न में दिया है बत्तीस चौंतीस, थर्टी टू थर्टी फोर, उनतीस इकतीस, छब्बीस अट्ठाईस, तेईस पच्चीस। इसका मध्य बिंदु क्या होगा, इसका मिड पॉइंट क्या होगा, तो बहुत ही आसान तरीके से निकाल सकते हैं। आप इन दोनों संख्याओं को जोड़ लीजिए, क्योंकि ये बहुत आसान है, बत्तीस और चौंतीस है तो इसके बीच में इकतीस होगा, ये बहुत आसानी से हम निकाल सकते हैं। उनतीस और इकतीस के बीच में तीस होगा, हम बहुत आसानी से निकाल सकते हैं। इनके ये संख्याएँ बहुत बड़ी हो जाए, जैसे मान लीजिए बीस और चालीस हो जाए, तो इनके बीच में कैसे निकालेंगे, तो सिंपल सी आसान तरीका जान लीजिए, इन दोनों को आपस में जोड़ दीजिए, जैसे कि बत्तीस प्लस चौंतीस कर लीजिए और इसके दो से डिवाइड कर लीजिए। इन दोनों से डिवाइड करेंगे तो आपको थर्टी थ्री फाइंड आउट होगा, थर्टी थ्री, ठीक है। अगर एक बड़ी संख्या है तो आप ऐसे निकाल सकते हैं, यहाँ तो हम आसानी से निकाल सकते हैं। तो चलिए x की जगह पे x column में मिड पॉइंट में हम इनके मध्य बिंदु को निकाल लेते हैं, मिड पॉइंट को। तो बत्तीस और चौंतीस का मिड पॉइंट होगा तैंतीस, उनतीस और इकतीस का मिड पॉइंट तीस होगा, और छब्बीस अट्ठाईस का मिड पॉइंट सत्ताईस होगा, और तेईस पच्चीस का मिड पॉइंट चौबीस होगा, तीस बाईस का इक्कीस, सत्रह उन्नीस का अट्ठारह, चौदह सोलह का पंद्रह और ग्यारह तेरह का बारह। तो हमने इस सब का मिड पॉइंट निकाल लिया। ओके दोस्तों, अब बात करते हैं नेक्स्ट कॉलम की। ये एफ एक्स है। एफ एक्स का मतलब आपकी जो फ्रीक्वेंसी है, जो आपकी आवृत्ति है, उसको मिड पॉइंट से गुणा कर देना, बस इतना काम कर देंगे, खत्म हो गया, आपका आठ नंबर बिल्कुल तैयार हो गया। ठीक है, तो एफ एक्स को आप क्या करिए, गुणा कर दीजिए। तो हमने यहाँ पे चार तो पहले से क्वेश्चन पेपर में दिया है और हमने मिड पॉइंट थर्टी थ्री निकाला, तैंतीस निकाला, तो चार और तैंतीस का गुणा कर देंगे, हमें एक सौ बत्तीस प्राप्त हो गया। ठीक है, ठीक उसी तरह हमने दूसरा सात और तीस का मल्टीप्लाई कर दिया तो दो सौ दस निकल गया। नौ और सत्ताईस का मल्टीप्लाई करके टू फोर्टी थ्री और बारह और चौबीस का मल्टीप्लाई करके टू एटी एट और दस और इक्कीस का मल्टीप्लाई करके टू हंड्रेड एंड टेन, आठ और अट्ठारह का एक सौ चौवालीस, सात और पंद्रह का एक सौ पाँच और तीन और बारह का छत्तीस। हमने इस प्रकार से एफ एक्स निकाल लिया। ठीक है दोस्तों, अब खत्म हो गया सवाल, आपका आठ नंबर कंप्लीट हो गया। अब सिंपल सा एक छोटा सा काम कर दीजिए, ये आपने जो एफ एक्स निकाला है इसी को सिग्मा कर लीजिए, sum of all the F X. आपने जो भी इनको जोड़ा है ना, जो भी यहाँ पे मल्टीप्लाई करके आप इस सबको जोड़ लीजिए आसानी से। जब आप सबको जोड़ेंगे एक सौ बत्तीस, दो सौ दस, दो सौ तैंतालीस, दो सौ अट्ठासी, दो सौ दस, एक सौ चौवालीस, एक सौ पाँच, आप सब इन सबको जब जोड़ेंगे आपको क्या प्राप्त होगा, आपको प्राप्त होगा थर्टीन हंड्रेड एंड सिक्सटी एट। नंबर की बात छोड़िए, मैं आपको प्रोसेस समझ आइए, प्रोसेस समझ जाएंगे आप आसानी से निकाल सकते हैं। आपने सबको जोड़ लिया, ठीक है, अब सबको जोड़ लिया तो खत्म हो गया। आप लास्ट में लिख दीजिए, प्रश्न क्या दिया था, कैलकुलेट द मीन, हाँ मध्यमान निकालिए, तो निकल गया। तो मध्यमान मीन इज इक्वल्स टू क्या होता है, sigma F X upon sigma F कह लीजिए या फिर केवल एन कह लीजिए, क्योंकि जो एन सिक्सटी है उसी को सिग्मा एफ कहते हैं, उसी को एफ कहते हैं। तो सिंपल से आप ऐसे फॉर्मूला लिख दीजिए कि मध्यमान mean is equals to sigma F X upon sigma F. Sigma F X का मान कितना आया दोस्तों, तेरह अड़सठ, और आपको पहले से ही एन यानी कि सिग्मा एफ एक्स दिया हुआ है साठ, और तेरह और तेरह अड़सठ और साठ का हमने डिवाइड कर दिया, आपको संख्या प्राप्त हो गई बाईस दशमलव आठ। हो गया, मध्यमान हो गया, खलास, मीन खत्म। ऐसे निकाल, ये बहुत ही आसान सा तरीका सा दोस्तों, इसको हम कहते हैं कि प्रत्यक्ष विधि, डायरेक्ट मेथड। खलास, आठ नंबर का रेडी हो गया। इसी प्रकार से अब मैं आपको एक प्रश्न देता हूं जो पिछले साल पूछा गया था, आप इसका मध्यमान निकाल लीजिए। तो दोस्तों आपने देखा कि बहुत ही आसान तरीके से क्या करना था, हमें बस दो एक्स्ट्रा कॉलम ऐड करना है, एक में हमें मध्य बिंदु निकालना है, दूसरे में हमें मध्य बिंदु और हमारी फ्रिक्वेंसी यानी कि एफ का मल्टीप्लाई करा देना है, और लास्ट में इन तीनों इन सारे को जोड़ के जो हमें एन प्राप्त है, सिग्मा एफ प्राप्त है, उसी का डिवाइड कर देना है, उसी का खलास हो गया, निम निकल गया। तो इसी प्रकार से आप सवाल निकालेंगे। बाकी नेक्स्ट जो क्वेश्चन पूछे गए हैं उसको हम दूसरे वीडियो में सॉल्व करेंगे। आप इस इस प्रश्न को सॉल्व करिए और इसका आंसर हमें कमेंट बॉक्स में बताइए। बाकी जितने भी पिछले चार पाँच सालों में मध्यमान के प्रश्न आए हैं वो उसका मैं पीडीएफ टेलीग्राम में शेयर कर देता हूँ। आप सबसे रिक्वेस्ट है उन पांचों सवालों को सॉल्व कर लीजिए और हो गया, एक आठ नंबर का हमारा प्रश्न रेडी हो गया और एग्जाम्स में आएगा तो हम डायरेक्ट ऐसे कर सकते हैं। बाकी इसके अलावा जो सब प्रश्न पूछे गए हैं जैसे कि ये तो माध्यिका निकालना, वर्ग अंतराल निकालना और और भी जो प्रश्न न्यूमेरिकल है उसको भी हम धीरे धीरे वन बाई वन सॉल्व कर लेंगे। ओके, तो इस वीडियो में इतना ही दोस्तों, उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आई होगी, चीज़ें आपको समझ में आई होगी। याद रखिए बीएड सेकंड ईयर का सेकंड पेपर काफ़ी आसान है, न्यूमेरिकल है, जब बात न्यूमेरिकल की आती है तो हम सॉल्व करते हैं। एक चीज़ और, मैथ देख के आपको घबराना नहीं है, बहुत ही आसान तरीके से समझा दिया जाएगा आपको, आप एज it is कर लीजिए। अगर इन केस अभी भी किसी को प्रॉब्लम हो तो डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम का लिंक है, वहाँ पे आइए, मैं एक बार दोबारा एक्सप्लेन कर देता हूँ। माध्यमान निकालना बहुत ही आसान है, अगर फिर भी आपको समझ में ना हो तो मैं फिर से एक्सप्लेन कर दूंगा, आप प्लीज़ इस चीज़ को सीख जाइए, क्योंकि एक मध्यमान निकालना, एक मीन निकालना तो आता ही आता है, और वो भी अच्छे खासे नंबर में, सेक्शन बी में पूछा जाता है तो आठ नंबर या छः नंबर में पूछा जाता है, तो आपको ये सवाल जरूर आना चाहिए। ठीक है दोस्तों, बाकी जो भी क्वेश्चन प्रश्न है वो भी मैं अपलोड करता रहूँगा। बाकी जुड़े रहिए चैनल से, टेलीग्राम से जुड़िए ताकि एक दूसरे से बात होती रहेगी। बहुत बहुत शुक्रिया इस वीडियो को देखने के लिए। मिलेंगे कमेंट बॉक्स में, मिलेंगे टेलीग्राम में, तब तक अपना खूब ख्याल रखिए, पढ़ते रहिए, जो मैंने क्वेश्चन दिया है आप उसको सॉल्व करिए, कमेंट बॉक्स में आंसर बताइए। जय हिंद, जय भारत।
देखिए एक तो बेसिक ट्रिक है, एक तो लाइक और शेयर ठोक दीजिए महाकाल का, दबा के लाइक और शेयर ठोक दीजिए, जाना चाहिए। पूरा साल मेहनत करता हूं आपके लिए बेटा, ऐसा नहीं चलेगा, ऐसा नहीं चलेगा।
नए हो तो सब्सक्राइब करो, वो जो लाल वाला बटन है उसके साथ स्कैम करो या फिर महफिल जमाओ, मुझे नहीं पता, बस क्लिक हो जाना चाहिए। अब मैं भी जा रहा हूं, मुझे पार्क में स्टंट्स मारने जाना है। बाय।